फोर्थ अप्रैल। तो चलिए देखते हैं अभी तक के इम्पॉर्टेंट current affairs. सबसे पहले बताना चाहूँगी आज है नेशनल पंचायती राज डे, क्योंकि आज है ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल। ये दिन हम लोग कब से मनाते हैं? तो ये मनाया जाता है 1993 से, क्योंकि इसी दिन हम लोगों ने सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के साथ पंचायती राज सिस्टम कॉन्स्टिट्यूशन में लाया था और पूरे भारत में इसे इम्प्लीमेंट किया गया था। पंचायती राज डे के दिन अवार्ड दिए जाते हैं, जिसकी इन्फॉर्मेशन आपको बाद के वीडियो में मिलेगी। जीके क्विज देखते हैं, सीईओ ऑफ ट्विटर कौन है? तो जी हाँ, वो है पराग अग्रवाल। ध्यान रखें नाम, Parag Agrawal. Who has given Lata Dinanath Mangeshkar award? तो ये दिया गया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को। आगे बढ़ते हैं, न्यूज़ ऑफ द डे में बताना चाहूँगी, अर्थक्वेक आया है 5.7 मैग्नीट्यूड से, कहाँ? तो यूरोप की कंट्री बोस्निया एंड हेजरगोविना में। ये दोनों ही कंट्री कहाँ है? यूरोप में है। और यहाँ पे आया है अर्थक्वेक जो कि 5.7 मैग्नीट्यूड का है। current affairs देखते हैं, question number one, who become the vice president of NITI Aayog? तो नीति आयोग के वाइस प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं सुमन कुमार बेरी। सुमन कुमार बेरी को अपॉइंट किया गया है vice chairman of NITI Aayog. अच्छा, चेयरमैन कौन होते हैं नीति आयोग के? तो वो तो होते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, और वाइस चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं सुमन कुमार बेरी। नीति आयोग एक प्लानिंग बॉडी है इंडिया में और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट रिलीज़ करती है, जैसे स्कॉच रिपोर्ट, बहुत सारी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, जैसे कि एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स रिपोर्ट अभी हाल में आया था, तो इनकी रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, multi dimensional poverty index report. Question number two, India Bangladesh Agartala Akhaura rail link set to be completed by. देखिए, रेलवे मिनिस्टर ने अनाउंस कर दिया है इंडिया और बांग्लादेश का अगरतला अखौरा रेल लिंक जो है वो कंप्लीट हो जाएगा दिसंबर 2022 तक। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगरतला से अखौरा रेल लिंक, यानी कि इंडिया के त्रिपुरा से ये बांग्लादेश के अखौरा तक ये रेल लिंक कनेक्ट किया जा रहा है, ताकि इंडिया और बांग्लादेश का जो डिस्टेंस है वो क्या हो जाए, कम हो जाए। ठीक है। Question number three, which state government has set up four Olympic training academy? जी हाँ, चार ओलंपिक ट्रेनिंग एकेडमी जो है वो एक ही राज्य में स्टार्ट किया जा रहा है और वो राज्य है तमिलनाडु। तमिलनाडु में चार ओलंपिक ट्रेनिंग सेंटर्स बनाए जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, कौन सी इंडियन प्लेयर, कौन से इंडियन प्लेयर का नाम five cricketer of the year Wisden Almanack 2022 edition में डाला गया है? तो देखिए, ये एडिशन रिलीज़ की गई है अभी हाल में, ये विजडम एल्मेनेक एक मैगजीन है और इसमें इंडियन क्रिकेटर रोहित शर्मा, जसप्रीत बुमराह और इंग्लैंड के क्रिकेटर ऑली रॉबिन्सन का नाम आया है, इसलिए यहाँ पे आंसर डी हो जाएगा, all of the above. Question number five, world creativity and innovation day कब मनाते हैं? तो ये डे अभी हाल में सेलिब्रेट किया गया है, बताएं कब? ये किया गया है 21 अप्रैल को। ये डे काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, तो देख लेते हैं। World creativity and innovation day, और इस बार का थीम क्या है? थीम है सहयोग, collaboration. Question number six, which bank will recently launch Finclovation? Finclovation एक इनिशिएटिव है जो कि लॉन्च किया गया है आईआईपीबी के द्वारा। देखिए फिनक्लोवेशन क्या है। आईआईपीबी यानी कि इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक, ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक ने मिनिस्ट्री ऑफ फिनांस के साथ मिलकर फिनांशियल इंक्लूजन के अंतर्गत ये प्रोग्राम लाया है जिसका नाम है फिनक्लोवेशन। इसके अंतर्गत स्टार्टअप कम्युनिटी को प्रमोट किया जाएगा और जो भी रीजन फिनांशियली बैंक से नहीं जुड़ा हुआ है या जो भी रीजन अभी बैंक से नहीं जुड़ पाया है उसे जोड़ने का प्रयत्न करेगी India post payment bank. Question number six, Wipro country head for India किसे अपॉइंट किया गया है? तो Wipro country head for India appoint किया गया है सत्या ई एस वारन को। Question number eight, scientific adviser, principal of scientific adviser of India कौन अपॉइंट हुए हैं? काफ़ी important news, scientific adviser of India appoint हुए हैं ए के सूद, अजय कुमार सूद, इनको अपॉइंट किया गया है principal of scientific adviser of India. Question number nine, champion of the earth lifetime achievement award 2021 किसे मिला है? तो champion of the earth lifetime achievement award 2021 दिया गया है डेविड एटनबोरो को। इनका नाम आपने सुना होगा, ये काफ़ी फेमस पर्सनालिटी हैं क्योंकि ये टीवी चैनल पे एजुकेशनल वीडियोस और इन्वायरमेंट रिलेटेड वीडियोस के लिए जाने जाते हैं। इनको तीन एमी अवार्ड, आठ ब्रिटिश एकेडमी अवार्ड ऑलरेडी मिल चुका है। डेविड एटनबोरो को मिला है champion of the earth earth lifetime achievement award. Question number ten, UNICEF ने किसके साथ मिलकर comprehensive SDG aspect of child development programme लाया है?
तो ये लाया गया है यूनिसेफ एंड नीति आयोग के द्वारा। इसके अंतर्गत सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो हमने टारगेट किया है वो प्रमोट किया जाएगा ताकि जो बच्चों का डेवलपमेंट हो वो प्रॉपर हो पाए। जैसे कि हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल टू क्या है, नो हंगर, यानी कि भुखमरी को कम करना है। उसके अलावा हमारा फाइव क्या है, जेंडर इक्वालिटी, उसे प्रमोट करना है। इस तरह से एसडीजी डेवलपमेंट के जो गोल है, एजुकेशन प्रोवाइड करना है, हेल्थ प्रोवाइड करना है, जो कि एसडीजी थ्री है। तो इस तरह से हम प्रमोट कर रहे हैं ताकि जो बच्चे हैं वो बढ़ पाए। क्वेश्चन देख लेते हैं GK quiz, which country's president call Asian countries to be united against USA. कौन से कंट्री के प्रेसिडेंट ने ये कहा है कि सारे एशियन कंट्रीज़ एक साथ मिल जाएं ताकि यूएसए के अगेंस्ट आ पाए। इंडिया का पहला डोंकी कंजर्वेशन सेंटर कहाँ स्टार्ट किया गया है? इन दोनों का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दें। वीडियो में कहीं भी डाउट हो तो ज़रूर पूछें। वीडियो का डिटेल के लिए आप या तो ईमेल कर सकते हैं पीडीएफ के लिए, या फिर telegram ग्रुप ज्वाइन कर लें। और अभी बहुत सारे जो वीडियोस पीपीटी है वो डाला नहीं गया है, जो कि हाल में डाल दिया जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लें। Thank you.